Stinkfly जो कि हमें Ben 10 Classic में देखने को मिला था और बेन का वो पहला ऐसा एलियन था जो कि फ्लाई कर सकता था। उसके बाद हमें Ben 10 Alien Force में देखने को मिला Jetray, जो कि काफी ज्यादा यूनिक एलियन था और वो फ्लाई कर सकता था। और आप में से कई लोगों ने मुझे कमेंट करके ये पूछा था कि इन दोनों करेक्टर में कौन ज्यादा पावरफुल है और अगर आपस में कभी भी ये बैटल करते हैं तो यहाँ पे विनर कौन होगा। तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हो कि इन दोनों में कौन ज्यादा बेस्ट है तो इस वीडियो को एंड तक देखना। अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसी अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलते रहें। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी इस ऑसम वीडियो को। तो ये जानने के लिए कि इन दोनों करेक्टर में कौन ज्यादा पावरफुल है और कौन इस बैटल का विनर होगा, उसके लिए हमें पहले इन दोनों के बारे में अच्छे से पता होना चाहिए। तो यहाँ पे इन दोनों करेक्टर की पहले पावर्स के बारे में ही बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं Stinkfly से। जैसा कि आप लोग जानते हैं Stinkfly हमें first time Ben 10 Classic में देखने को मिला था, जो कि Ben 10 का फर्स्ट ऐसा एलियन था जो कि फ्लाई कर सकता था। अगर इसके बॉडी पर्सनैलिटी की बात की जाए तो गाइस ये एक इंसेक्ट के जैसा है। वहीं पे अगर इसकी पावर्स की बात करें तो गाइस इसके जो लेग्स है वो काफी ज्यादा शार्प होते हैं, वो किसी भी मेटल को आराम से चीर सकते हैं। इसकी फ्लाई करने की स्पीड भी काफी अच्छी है। इसके अलावा इसकी एक और पावर है कि अपने मुंह से एक कीचड़ का अटैक करता है, जिसके बाद उसका ओपोनेंट जो उसके सामने काफी टाइम तक जो है सांस भी नहीं ले पाता, क्योंकि उसकी जो स्मेल होती है वो काफी ज्यादा बेकार होती है और काफी ज्यादा बुरी होती है। तो ये थी Stinkfly की पावर। अब बात करते हैं Jetray की पावर के बारे में। तो Jetray हमें first time Ben 10 Alien Force में देखने को मिला था। अगर इसकी पावर की बात करें तो यहाँ पे Jetray जो है फ्लाई कर सकता है काफी ज्यादा स्पीड से। वहीं पे इसके पास एक और एबिलिटी है कि अपनी आईज और अपने टेल से जो है ये लेजर शूट कर सकते हैं, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल होती है और किसी भी ओपोनेंट को हरा सकती है। तो ये थी Jetray की पावर। अब बात करते हैं कि इन दोनों कैरेक्टर में कौन ज्यादा पावरफुल है और अगर इन दोनों में कभी भी बैटल हो जाए तो विनर कौन होगा। तो इन दोनों की पावर के बारे में जानने के बाद मुझे लगता है कि अगर इन दोनों में कभी भी बैटल होती है तो यहाँ पे Jetray जो है क्लियर विनर होगा। अब मैं आपको इसका रीजन भी बता देता हूँ कि अगर इन दोनों कैरेक्टर में कभी भी बैटल होती है तो Jetray इसलिए यहाँ पे विनर होगा क्योंकि Jetray की स्पीड Stinkfly से काफी ज्यादा है और अपनी स्पीड का यूज करके Jetray जो है Stinkfly को हरा देगा। इसके अलावा हमें देखने को मिला कि Jetray की स्ट्रेंथ लेवल भी Stinkfly से काफी ज्यादा है। Jetray चाहे तो काफी हैवी चीजों को इजीली उठा सकता है अपने पंजों से। हालांकि Stinkfly भी ऐसा कर सकता है, लेकिन उसकी जो स्ट्रेंथ लेवल है वो Jetray से काफी कम है। और अगर यहाँ पे Stinkfly अपने कीचड़ का अटैक करता है Jetray पे तो Jetray को इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि गाइस उसके अटैक करने से पहले अपनी स्पीड का यूज करके Jetray उस अटैक से बच सकता है। और यहाँ पे Jetray जब अटैक करेगा तो Stinkfly जो है Jetray के अटैक से नहीं बच पाएगा और Jetray अपने लेजर्स का यूज करके आराम से Stinkfly को हरा सकता है। तो इन दोनों की इस बैटल में मेरे हिसाब से Jetray जो है इस बैटल का विनर होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि Jetray जो है Stinkfly से काफी ज्यादा पावरफुल है। तो आज की हमारी ये वाली वीडियो यहीं तक थी, लेकिन आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है कि इन दोनों करेक्टर में कौन ज्यादा बेस्ट है और कौन इस बैटल का विनर होगा, और आपको इनमें से कौन सा अच्छा लगता है वो भी कमेंट करके बता देना। इसके अलावा अगर आप लोग हमारे चैनल पर न्यू है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना ताकि आपको फ्यूचर में भी ऐसे अमेजिंग वीडियोस देखने को मिलते रहे। तो मिलेंगे हमारे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग ये वाली वीडियोस देख सकते हो।